नमस्कार मेहमन सर्मा आप देख रहे हैं सुराज एक्सप्रेस की खास पेसकस पारा मोहला चुनावी हला इस कारिक्रम के ताथ हम रायपूर के सत्तर वाडों का हाल जनने निकले हैं और आज जनेंगे रायपूर के वाट करमंग तेरा राजु गांधी वाट का तो चलते हैं इस वाड की हकिकत जनने वाडों का हाल जनने हम पहुँच चुके हैं वाड करमंग तेरा राजी गांधी वाड इस वाड की समस्या क्या हैं वर्दमान पारसर ने हाँ पर कितना काम किया है वो यहाँ पर जनने की कोशिस करेंगे यहाँ पर वर्दमान पारसर की बात की जाए तो बिठल भाई हैं जो भाजपा के पारसर हैं इस वाड की अगर देखा जाये तो यहाँ पर जो समस्या इंकल कर सामने अभी सुराती तोर पर आ रही है और जो हम तस्वीर देख रहे हैं उसके मताबिक देख सकते हैं जो नालिया है इस वाड में वहाँ पर उसकी सफाई नहीं हो रही है प्रयापत तोर पर जितने वाडों का अभी तक हमने दौरा किया है सभी वाडों से सफाई के जो मुद्डा है वो जो सवर से उटकर सामनी आया है जो वाड के लोग है वो सफाई के मुद्डे पर अपने पार्सद को घरते नजर आया है तो हमारे साथ इस राजियोंगांदी वाड के लोग मोजूद है उसे बाद चित करते हैं तो बताइये पारसद के कामकाच को कैसे देखते हैं? नहीं कोई भी लगा सकते हैं अब हमारे माताओं बहनों से पूचिया अब बताएं समस्ते हैं के अब अर्षत कैसे हैं? बैक्तिका तोर पर देखा जाया तो लोगों से जड़ाव रहता है उनका कि नहीं? वैसे लोगों से आज तक उसका कोई लगाव नहीं रहा ना कभी इस छेत्र में राजुगांधी वार्ड में कभी आके मिला नहीं कभी खड़े नहीं हुआ साथ में दोग सोक में कभी खड़े नहीं हुआ है केवल चुनाओ जीतना उनका एक मकसद रहता है चुनाओ जीत के फिर वो अपने ही केवल एक छेत्र को ही देखते हैं और यह कभी भी पारशनगर फपड़ी है जैसे साहुपारा यहा हमको बहार से भवान लेना पड़ता है जैसे गरीब तो कहां पर रहते है उनको आज बहार से भवान लेना पड़ता है हमलों कहां से भरपाई कर पाएंगे बताईए ना गार्डा ना कोई बच्चे क्छेले के लिए है आज कालोनी में देखो कितने सारा गार्डा ना देवेन नगर में यहां कोई गार्डा नहीं है और हमारे स्थानी जो बहाई लोग है जो काफी समय से कारी करते आरहे हैं उन्हीं को ही टिकेट दिया जाए तो क्या हमारी पीड़ा को समझ सकते हैं और इससे जादा नहीं कहूंगा और हमारे बस्ती वाले भी चाहते हैं कि हमारी स्थानी बच्चे को ही मिले करके इसका काफी विरोध है और मेरा भी एक रिक्वेस्ट है कि स्थानी आदमी कोई टिकेट दिया जाए मैं कांगरेस पार्टी से रिक्वेस्ट करता है इस बात के लिए धन्यवाद अपने काम के लिए जाते हैं ढूनते तो पार्टी मिलता नहीं है घर दस बार दवड़ते हैं हमको किसी चीज बच्चे का पढ़ाई लिखाई का हिस्कुल का कुछ काजगात में हमको साइन करवाना है चील लगवाना है तो हम 10 बार दवड़ेंगे अपना काम धंदा छोड़ के तब वो पार्षत कभी मिलता है या तो नहीं मिलता है वाड में वाड में समस्या है कि कभी हमारे यहाँ पानी जैसे गर्मी में नहीं आता है यह यहाँ पर बोर था ये बोर का टंकी ले गए, बोर को ठीक ठीक नहीं करवाए, ये रहता है कभी नल नहीं आया तो हम इसी से काम चलाते हैं, ये निकाल के ले गए और उसका काम अभी तक नहीं हुआ है हैं, तो ये बात है, साप सफाई है, कि अभी उसको मतलब है, तो अभी साप सफाई कर रहे हैं, तो बाकी महना भर नाली साप नहीं होता है, गंदगी रहता है लोगों से गवली मुहले में मिलने आते हैं पारशाद? बिल्कुल नहीं, मैं बता क्या रही हूँ, जब अभी चुना है तब वो दीखेगा, पढ़नाम दाई पहचाना था, मुला देवे बोट, ऐसे खाली बोलेंगे, और उसके बात हमारे काम रहेगा, हमको किसी चीज में साइन करवाना है, सील लगवाना है, हम दर दर कुसके बहर जाएंगे, वो नहीं मिलता. खाली इन साल उन्होंने कुछ नहीं किया, कुछ और महिलाएं मसे बात करते हैं, कितना काम हुआ है अब है, अभी तो, मेरे को तो काम नहीं दीख रहा यहाँ, पारश्णघर में जो भी काम करवा है, जो यहां पारसाद है, मेरे को तुन ही लगता, आते ही नहीं है, बाता ह अब ही तो बना है से कर अभी बना है निरासी तो हम लोग नहीं लेते हैं जो लेड़े है उन्हीं लोग बताएंगी बस अकर बैतों को सुनतें है रहाधी है किसा पासड़ चाहिए आपको? आपको पासाज चाहिए कि जो काम हम लोग बोलते हैं उसको करना चाहिए, पुरा करके दिखा है हमको काम आपना दोली साफ थाफ पही करने क्लिक पंधर रोज में आए काचड़ तुरां उठाके ले जाए आठाट रोच कचड़ा पड़ा रहा तो फिर कचड़ा नल्ली चला जाता है तो क्या मतलब होता है नल्ली साफ कनने से क्या बड़ी समस्य वाड की वाड ऐसा है कि 60-70 साल पुराना ये बस्ती है आज किसी प्रकार का इस छेतर में बड़ा काम विकास जैसे कि हम लोग आज किसी प्रकार की साधी विहाओ की काम होता है चोटा मोटा छट्टी वरही का काम होता है तो यहां के जो पारसद है ये 20 साल से बनते आरा भारसद लेकिन आज तक किसी प्रकार का इस छेत्र में कोई अशा बड़ा काम नहीं किया है जिसके लिए ये लोगों की समझ्या को सुना जाए जो महतपूर्ण काम रहते हैं मुल्भूस विधाय हैं पानी बिजली सड़ाग इन तीनों मुद्दों के लिए काम यहां पर वास्तवीक रुप में हुआ है सिर्फ जो दावे पारसद ने किया थे चुनाव के समय वो सिर्फ दावे दावे के रहा है यह सिर्फ दावा करके रखें यह लोग आस तक किसी प्रकार का यह जो जन्सम सुईधा रहता है कहीं पे ट्यूलेड नहीं जल रहा है कहीं पानी नहीं आ रहा है टंकी जो है आई दिन देखो सबेरे एक घंटा नल खुलता है एक घंटा खुलने के पार साम को कभी ऐसा हो जाती है वो खराब हो गया नल तो बोर यहां पे रहता है तो वो समय में कभी काम आता है वो तो ऐसे जगा का बोर को टंकी को पुरा बोर को बंद करके नगर निगम के द्वारा ले गया गया है उसका सुईधा आज तक के नहीं हो रहा है लोगों को बहुत परिशानी जहलना पड़ता है इस सब्सारी समस्या है इस वार्ट की निकल कर सामने आ रही है और वार्ट की बात की जाए तो अभी वर्तमान में वार्ट नंबर 13 हो गया है और परिशिमन के चलते वार्ट काफी बढ़ा हो गया और जिस तरीके से पूरे सतर वार्ट में परिवर्तान हुआ है परिशमन के चलते उसका इस वार्ट में भी प्रोह पड़ा है कुछ और लोग में से बात करते हैं आप बताई है काम तो मेरे हिसाब से 12-15-15 दिनों में साफ साफाई होते रहते हैं और हैं कि सक्री हैं कि समय समय में दिखता है रोडों में देखता है घर में दिखता है रोडों में दिखता है घर में दिखता है घर में दिखते हैं यह हमारे गली को कितने बार होगे उसको बोलते एक गली दूसरे लड़का बुद्धार गली है ना वहां का यह लोहा लाके डा से आना जाना होता था तो जब से लोहे रखा है दो सल चैरब लाटा कर यह नहीं कर दोट अजर système knots कि वोहां कर दिए सफेbrahim right उस दिन से बोलना छोड़ दी, मैं अकेले हुरत जाद बोलूंगे, आजु बाजु वाले कोई नहीं बोलते हैं, क्या करूंगी मैं अकेले बोलके? आपको ऐसा पारसच चाहिए जिवा आपको सीधा धंगी रेता हो या कोई काम करा है, कैसा पारसच चाहिए? हमको वही है कि उसको चेंज करवाना है, हमको नया पारसच चाहिए, हमारे 36 गड़ी नया पारसच चाहिए, और हम उसे कुछ बोले हमारा सूने, वो तो कभी आता ही नहीं है हमारे गली मोहले में, हाँ अब चुनाओ के समय आएगा ताब आएगा वो, वो ऐसे नहीं आता फिर क्या सिर्व चुनाओ के समय ध्यान देता है क्या कि नाओ आएगा एगा वो, बाकी समय ध्यान नहीं देता है राजिव गांधी वाड के लोगों की राय थी और उनके बातों में साब्टवर पर निकल कर सामने आ रहा रहा है एक तरीके से पारसच के प्रति आकरोस नजर आ उनका साब तोर पर कहना है कि पारशत पूरी तरीके से यहां पर निस्क्री है चुनाव फिर आया है तो वो नालियों की सफाई करा रहा है पांच साल तक उन्होंने जो मूल भुस्विधा है साडक पानी बिजली उसको लेकर कोई काम नहीं किया सबसे और बातों में सबसे प् और रखे जो मूल भुस्विधा है उसको कम से कम पूरा करें सुराज एक्सप्रिस की खास पेसकर्स पारा मुहला चुनावी हल्ला में आज हम आप पहुंचे हैं वाड करमा का थाईस हेमुकल्याणी वाड वाड का हाल जानने की कोशिस करेंगे कि वर्तमान पारसत नहां प आधने वाले समय में इस वाड के लोग ऐसा उम्मिदवार चाहते हैं तो इस वाड के लोगों से जानने की कोशिस करेंगे कि अगिरकार जो अरतमान पारसत हैं उन्होंने कितना काम किया है जानकारी के लिए आपको बता दूग कि यहां पर अभी दिलीप किरंड सार्ती जो यहां पर वर्तमान में पारसद हैं और यहां को लेकर अगर परस्तितियों के बात किया है तो परिसमन के चलते वाइड में काफी परिवर्तन हुआ है यहां के लोग हमारे साथ मौजूद हैं पास साल बाद फिर एक मौका आ रहा है पारसद चुनने का जो आपके वर्तमान पारसद हैं उन्होंने कितना काम यहां पर किया है हमारे जो वर्तमान पार्शाथ है दिलिप का किरान सार्थी जो है उन्होंने मतलब अपना सब कुछ काम किया है और करते रहते हैं और उनका हमसे सिधा डारेक्ट संबंध है और जनता से भी डारेक्ट संबंध है वो हर समस्याओं को अपना जानकारी लेते रहते हैं लेकर के सभी प्रिकार की समस्याओं कर निदान करते रहते हैं, हमको मतलब उनसे सिकायत नहीं है, जैसे निरासरित पेंसन उनका भी काम करते हैं, रासन कार्ड है उसका भी काम करते हैं, साब सफाई उसका भी काम करते हैं, जब बिजली जब गोल हो जाता है, तो बिजली जब MPA भी आफिस उसके अलावा जो बिजली के जो ठेकेदार हैं उनसे संपड़ की स्थापित करके उन्होंने अपना मतला भी इसकारी को पूर्ण कराया मतलब उनसे हमको किसी प्रकार का वो नहीं है और ऐसे ही हमको भविश्ण में भी ऐसे ही पारसाथ चाहिए जिसका सीधा संबंध जो है जनता से रहे और जनता के जो समस्या उसे रहे ना कि ऐसे हमको पारसाथ के आवश्कता नहीं है जितने बाद अपने घर वे बैठे रहे ऐसे पारसाथ के आवश्कता नहीं है हमको ऐसे पारसाइट चाहिए जिसका सीधा सम्मना जो है जनता से रहे और समस्याओं को देखते रहे दूर करते रहे ऐसे पारसाइट की आवरश गयता है कुछ पहला है हमारे साथ मुझूद है उनसे भी बातचीत करते हैं यह बताई यह कितना काम है यह पर हुआ है इतना काम हुआ है यह तो मेरे को नहीं पाता भाई अब आता है काम करवाता है कैसा करवाता है यह मेरे को नहीं मालू नहीं जो आप उनके पास जाते हैं तो चीजें होती है काम होता है बोलने से करते हैं लो यहां पर काम हुआ है कि पहले भी होता रहा है यहां काम होता रहा है जो बूले से और करते हैं खासत तरपर निरशरीच पैंशन है और इसके अलाव़ जो रासन काड तुर बनाया है थो सब गान देता है यह उभंतमान पार्षड जो हैं उन्होंने कितना का महना पर किया है जो कितना करे ओत्र है आपक क्या आनना है Technicalaway दिखते नहीं है लेकिन नगरो निगम का काम हो रहा यह पक्का है क्योंकि जो काम होता है तो कभी दिखते नहीं है जो जैसे उन्होंने चुना लड़ा था, वादे किया रहे होंगे, उस वादो पर उतर हैं वो खरे? नहीं है, बहुत कुछ हुआ, ऐसा नहीं है, में चीज होता है भाई साब, आप जानते हो, हर मुहले की बात हुएते हैं कि साफ सफाई होना मुहले में, इनका यही है बरावर हो रहा है, इसके लिए मैं जूट नहीं बोलूँगा, कि मैं बिना मतलब के समस्या बताऊं कि ऐसा नहीं हो रहा है, एक गलत बात है, तो परियापत और पर यहां पर है, बिल्कुल परियापत है, बड़ी समस्या क्या थी पहले वाट की, जो अभी दूर हो गई हो, देखें, मुहले में सुरू से जब बलबीर जुनेजा जी जब सुरू से पारसत है, बड़े भीया, है नब अब कैसा पारसत हैं आप, कैसा पारसत हो, कैसा उम्मिदार हो, जो जनता की छोटी से छोटी समस्या दूर करें, और ब्रक्तिगवत तर पर उनसे संपर्क बनाए रखें, क्योंकि कई वाट से ये निकल कर सामने आता है कि निस्करी रहते हैं वाट पारसत जो समस्या को नगर निगम में उठा सके ये नी कि खाली ऐसा घुमे इदह उगर, हाँ, करेंगे, करेंगे और निकल जाए, आइसा नगर, अगर कुश समस्या घुड़ निगम में उठानाए तो उसको दम के साथ, पूरे जोश के साथ उठा सके अब पारसाद का एक हाला कि नहीं दिखता लेकिन जब भी कुछ भी कहोगे तो करता है उनके पास जाते हैं समस्या तमस्या दूर करने कोशिश करते हैं बहुत कुछ हाल होता है जो उसके वर्ष में रहेगा कोई बड़ा गंसीज कहेगा तो पारसाद कितना बड़ा आपब है पान जो चलतो रहा है बेटा सही जो चल रहा है कुछ गलत चलता है जो चलने का है अब वाकिस्वार्थ वाला बाद चीजा हम नहीं कर पाते हैं हमुकलानी वाड के लोग थे और इनकी लिजूली प्रतिकें अहां से निकलकर सामने आ रही है जो अरतमान पारसाद यहां पर दिलीब किरन सार्थी उनके कामकाच को लेकर यहां पर जो जनता है वो यहां पर संतूश नर्जा रहा है लेकिन अहला कि उनका यह भी कहना कि व हमें परिषिमन के बाद में वाड थोड़ा बढ़ गया है पहले इसमें थीन स्लम एरिया आते थे तो एक्सम्रेश वय क कारण से वह सलमुरिया कहीं और शिप्ट हो गया अब हिर्तमान परिषिमन में सेक्टर 4 फाइब वो Sector 2 का इरिया आया है तो थोड़ा सा बढ़ गया है अब छेतर बढ़ गया है काम का कैसा है परसत का पांच साल पहले जो वादे उन्होंने किये थे उस पर अमली जमा पहनानी कोशिस उन्होंने की है कुछ काम हुआ ऐसा कहीं सब लगता तो नहीं है कि पांच साल पहले जो वादे किये थे वो सिर्फ चुनावी वादे थे और धरातल पर ऐसा कुछ दिखता नहीं है कि उन्ने उनन्सब चीज़ों के लिए कुछ प्लैन किया हो या कुछ गया है समस्यां जस्की तस बनी हुई है अभी भी जस्की तस बनी हुई है आगे जाकर देखेंगे तो कुँएं के पास का इस्सा अभी भी वैसी स्थिती बनी हुई है पीछे आप देख रहे हैं कि मुल्भु सुविधा से वंचित है नागरिक जो है वाडवासी, मोलबोल सुविधा से वंचीत है, हमारे जो पूरू पारसद नी है, जो दस वर्सों से यहाँ दो बार का पारसद रहा, उन्होंने आने की पारसद प्राप्त करने के बाद वो चेहरा देखके कारे करने लेगा, जैसे की गरीबी रेखा, निराशीत, ऐसे साप और वाड़ का समस्या जेओं कातेओं ही रहा, उनके पार जाओ तो ध्यान, हाँ बोलता है ध्यान ही नहीं देता था उस चीज में, उनके आने से कुछ चेंच हुआ है आपर वाड़ पे, उनके आने से कोई परिवातर नहीं हुआ है, जैसा भी है, वैसे अभी भी है, ना य अभी है, यहां इतने शीटी के अंदर वाड़ है, उसके बाद भी आज हम लोग बहुत पिछे हुए है इस वाड़ से, जो भी समस्य होती है किस भी होती है और पारसाद जी ऐसे समय आते है जब सब अपनी रोजगार के लिए चले जाते है उसके बाद वो अपनी उपसिती दर्ज करा के फिर वह से निकल जाते है और जो भी है समस्य हो वही कोई ख़ड़ा रहता है समस्य का कभी निना करण नहीं ह तो इस वाट के पारशत को लेकर मिली जूली प्रतिकियां लोकों की देखने के मिल रही है, कुछ का कहना है कि यहां पर परयाब रूप से काम हुआ है, वहीं कुछ लोकों का कहना है, जो मुल्बुस विधा है, उसको लेकर अभी भी यहां पर बहुत काम करना बाकी है, और अब दूसरे वाट में जाकर वहाँ देखेंगे कि वहाँ का हाल क्या है और आज के लिए बस इतना ही केमरमेंड अकलेश के साथ हेमन सर्मस्वाराज प्रस्राइपोर प्रस्राइपोर